नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल the retail invest में। गाइस अल्ट्राटेक, जी हाँ, अल्ट्राटेक के क्वार्टर टू के नंबर्स आ चुके हैं। आदित्य बिरला ग्रुप की कंपनी दोस्तों, देखते हैं कैसे नंबर्स हैं, ठीक है। तो सबसे पहले एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि आपको जो यहाँ नंबर देखने को मिल रहे हैं वो करोड़ में है, ठीक है, और प्रिंट भी अच्छी है, तो एक बहुत ही ज़्यादा क्विक एनालिसिस करेंगे। देखिए सबसे पहले रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 16,739 करोड़ रुपए का आया है। एक साल पहले ये 15,520 करोड़ था, तो भैया यहाँ पे आपको जंप साफ देखने को मिल रहा है, ठीक है। और एक क्वार्टर पहले ये 16,012 करोड़ था, तो अपनी जो एक शानदार तेजी है, ठीक है, वो लगातार अल्ट्राटेक में जारी है। और मैं हमेशा कहता हूँ अल्ट्राटेक को बिजनेस की कहीं कोई कमी नहीं है दोस्तों। अदर इनकम आप देखेंगे 140 करोड़ है, जो एक साल पहले 126 करोड़ थी और एक क्वार्टर पहले 167 करोड़ थी। आप इन दोनों को जोड़ लें तो टोटल इनकम जो निकल के आएगी 16,880 करोड़। एक साल पहले ये 15,647 करोड़ थी और एक क्वार्टर पहले 16,179 करोड़ रुपीस दोस्तों। यानी टोटल इनकम में शानदार और शानदार जंप है दोस्तों, ठीक है। अब बात कर लेते हैं खर्चों की। सबसे पहले कॉस्ट ऑफ मटेरियल 2505 करोड़ है, जो एक साल पहले बाईस सौ बासठ करोड़ था। लेकिन याद रखिएगा आपका धंधा जब इतना बड़ा जंप हुआ है उसके प्रपोर्शन में देखेंगे तो कोई बहुत भारी जंप नहीं आएगा, यानी कॉस्ट ऑफ मटेरियल कोई बहुत बड़ा सरदर्द उभर के नहीं आया है, ठीक है। इन्वेंटरीज देखें 227 करोड़ की पॉजिटिव इन्वेंटरी है, जो एक साल पहले 400 करोड़ की थी और एक क्वार्टर पहले 279 करोड़ रुपीस थी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस की, तो 768 करोड़ रहा है, जो एक साल पहले आप देखेंगे तो 694 करोड़ था, ठीक है। और फाइनेंस कॉस्ट में नजर डालेंगे तो ये इस बार 262 करोड़ है, जो एक साल पहले 215 करोड़ था और एक क्वार्टर पहले 233 करोड़ रुपीस थी। डेप्रिसिएशन और अमोर्टाइजेशन एक्सपेंस देखेंगे दोस्तों 783 करोड़, जो एक साल पहले 723 करोड़ था और एक क्वार्टर पहले 797 करोड़ रुपीस थी। और एक सबसे बड़ा खर्चा दोस्तों जो सीमेंट कंपनीज के लिए होता है, क्योंकि आपको पता होगा सीमेंट एक आप कह सकते हैं एनर्जी, एनर्जी इंटेंस इंडस्ट्री है, तो ये इस बार 4177 करोड़ रहा है, जो एक साल पहले 4873 करोड़ था। इतना बड़ा पैसे बचत हुई है दोस्तों। और एक, एक क्वार्टर पहले ये 4385 करोड़ थी। इसने बहुत ज़्यादा हेल्प की है दोस्तों, यानी जो पावर फ्यूल का जो रेट है वो जो नीचे आया है उसने बहुत बहुत ज़्यादा हेल्प की है अपने निवेशकों को दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, फ्राइट एंड फॉरवर्डिंग एक्सपेंसेस दोस्तों 3620 करोड़ है, जो एक साल पहले 3479 करोड़ थी और एक क्वार्टर पहले 3511 करोड़ रुपीस थी, ठीक है। और अदर एक्सपेंस को जोड़ लेंगे आप, जो इस बार बाईस सौ बासठ रही है, जो एक साल पहले 1894 करोड़ थी और एक क्वार्टर पहले 2257 करोड़ थी। आप इन तमाम चीज़ों को जोड़ लें तो टोटल एक्सपेंस जो निकल के आएगा दोस्तों वो है चौदह हज़ार पाँच सौ इकतीस करोड़ रुपए, जो एक साल पहले चौदह हज़ार एक सौ तेईस करोड़ था और एक क्वार्टर पहले fourteen thousand four hundred ninety three crore rupees थी, ठीक है। तो आप देखें तो खर्चे में ओवरऑल ना कोई बहुत बड़ा जंप नहीं आया है, ठीक है। और यही कारण है प्रॉफिट बिफोर जब आप टैक्स देखते हो ना 2355 करोड़ रुपीस, ह्यूज ह्यूमंगस जंप आपको इसके ओवरऑल रेवेन्यू में देखने को मिलेगा। और आप देखें 1527 करोड़ से सीधा 2355 करोड़। और इसका असर कहाँ होगा पता है आपको? इसका असर मैं आपको दिखाता हूँ, इसको, इसको मिटा लूँ दोस्तों। इनके जो ओवरऑल प्रॉफिट और ईपीएस हैं, आप देखें यहाँ पे कंपनी का total comprehensive income for the period, ठीक है, इनकम फॉर द पीरियड 1810, जो एक साल पहले 1095 था, भाई साहब 80 अप्रोक्सीमेटली आप कह सकते हैं 70 टू 80% का यहाँ पे शानदार जंप आपको देखने को मिल रहा है दोस्तों, ठीक है। और यही कारण है मैं आपसे कह रहा हूं कि इस प्रकार के जो नंबर्स हैं वो कितने शानदार हैं। और मुझे लगता है कि बाजार को अल्ट्राटेक के जो, अ, शेयर हैं, अल्ट्राटेक, अ, इंडस्ट्री के जो स्टॉक हैं, अ, नंबर्स हैं, वो ज़रूर अच्छे लगे होंगे दोस्तों। और देखिए यहाँ पे साफ देखने को मिल रहा है ईपीएस आपकी जो डाइल्यूटेड थी छत्तीस रुपये सिक्सटी एट पैसे से बढ़ करके sixty one point six one, huge है। अगर आपके पास ultratech cement है, बहुत शानदार चीज़, ठीक है। तो आप यहाँ तक जुड़े रहे, इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये वीडियो का अंत है। जय हिंद।